हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम महात्मा गांधी तथा उनका राष्ट्रीय आंदोलन जैसे कि चंपारण सत्याग्रह, रॉलेट एक्ट का विरोध, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन तथा भारत छोड़ो आंदोलन में योगदान। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले है महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग किस स्थान पर किया था? सबसे पहले जो प्रयोग किया था वो है दक्षिण अफ्रीका। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने किसके प्रभाव में आकर भारत की सक्रिय राजनीति से खुद को जोड़ा? तो किसके कहने पर? गोपाल कृष्ण गोखले के कहने पर। तो सही आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी के संदर्भ में सत्य है? पहला है, गांधी जी के भारतीय राजनीति में सक्रिय रूप से भाग लेने के समय प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था। दूसरा है, गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार को प्रथम विश्व युद्ध के समय पूर्ण सहयोग दिया। और सी है, गांधी जी ने प्रथम विश्व युद्ध में लोगों को ब्रिटिश सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था। तो उपयोग सभी हो जाएगा। अगला है, महात्मा गांधी जी ने किस स्थान पर सत्याग्रह आश्रम की स्थापन, स्थापना की थी? तो अहमदाबाद इसका सही आंसर है, अहमदाबाद में की थी सत्याग्रह आश्रम की स्थापना। अगला क्वेश्चन है, वैसे महात्मा गांधी जी से संबंधित एक अलग से उनसे रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं तो उनका एक वीडियो बना चुकी हूँ। अगर जिसको बहुत ज़्यादा फैक्ट देखने हैं गांधी जी से रिलेटेड तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। बाद में इस जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे तो आपको और जितना आपने आप फैक्ट को पढ़ेंगे वहाँ समझेंगे और फिर क्वेश्चन करेंगे तो जो आपका पढ़ा है वो हमेशा के लिए क्या है, दिमाग में बना रहेगा। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चंपारण से है। चंपारण के किसानों की समस्याओं को सुनने के लिए जब महात्मा गांधी चंपारण गए तो उनके साथ कौन सा नेता शामिल था? राजेंद्र प्रसाद, मज मजहरुल हक, जेपी कृपलानी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने अपनी किस पुस्तक में स्वशासन की व्याख्या, विस्तृत व्याख्या जो है वो दी है? तो स्वशासन की जो विस्तृत व्याख्या दी है वो सही हो जाएगा हिंद स्वराज। हिंद स्वराज जो बुक है बहुत पतली सी बुक है, आप अगर आप उसको पढ़ेंगे तो सिर्फ मात्र एक घंटे में ही हिंद स्वराज आप उसको ख़त्म कर सकते हैं पढ़ के। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा की उपाधि प्रदान की थी की थी मतलब महात्मा गांधी जी को महात्मा कहकर संबोधित किया था? तो ये चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह। अगला क्वेश्चन है, अहमदाबाद मिल मजदूर तथा मालिक के मध्य हुए विवाद का मुख्य कारण क्या था? तो ये प्लेग बोनस था। प्लेग बोनस ना देने के कारण क्या जो है अहमदाबाद मिल मजदूर और मालिक के मध्य क्या है, विवाद हो गया था। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी के नेतृत्व में किस स्थान पर कर नहीं आंदोलन चलाया था? तो ये हो जाएगा खेड़ा, खेड़ा में चलाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में अंग्रेजी सरकार ने भारत में आतंकवाद को कुचलने के लिए एक प्रभावी योजना के निर्माण हेतु समिति का गठन किया था? तो आंसर हो जाएगा सर सिडनी रॉलेट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गांधी जी द्वारा अपनाए गए रॉलेट एक्ट के संदर्भ में सत्य है? सबसे पहला है, 6 अप्रैल 1919 को गांधी जी के आह्वान करने पर आह्वान पर रॉलेट एक्ट के विरोध में हड़ताल का आयोजन किया गया। अंग्रेजी सरकार द्वारा गांधी जी को पंजाब तथा दिल्ली में प्रवेश पर रोका गया। रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी सत्याग्रह सभा का गठन किया गया। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो है उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी का राष्ट्र अंग्रेजी सरकार के प्रति सहयोगी दृष्टिकोण किस घटना के पश्चात बदल गया? मतलब गांधी जी जो पहले थे उनका मानना था कि अंग्रेजों का साथ देना और अंग्रेजों की ही बात मानना, सब उनकी हाँ में हाँ मिलाते थे, लेकिन कुछ ऐसी घटना हुई, वो घटना कौन सी है, है जिसके बाद उनका मन बिल्कुल बदल जाता है? तो वो है जलियांवाला बाग हत्याकांड, बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, भारत में शुरू किए गए खिलाफत आंदोलन का प्रमुख कारण क्या था? सबसे पहला है भारतीय मुसलमानों के साथ अंग्रेजी सरकार का दुर्व्यवहार, तुर्की के सुल्तान के साम्राज्य का विघटित कर उसके समस्त अधिकार छीन लेना, और सी है भारतीय मुसलमानों को मताधिकार से वंचित कर देना। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, 24 नवंबर 1919 ईस्वी को दिल्ली में हुए खिलाफत कमेटी के सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो महात्मा गांधी जी ने की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संधि के उपरांत तुर्की साम्राज्य का विभाजन कर दिया गया? तो ये सीवर की संधि थी, सीवर्स की संधि के तहत जो है तुर्की साम्राज्य का विभाजन कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सहयोग के प्रस्ताव की पुष्टि की गई थी? तो असहयोग के प्रस्ताव की पुष्टि की गई थी, कौन सा अधिवेशन था? तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नागपुर अधिवेशन। नागपुर अधिवेशन में जो है असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार यानी पुष्टि की गई थी। कौन सा अधिवेशन? नागपुर अधिवेशन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में लिया गया था? स्वदेशी को प्रोत्साहित, सभी वयस्कों को कांग्रेस का सदस्य बनाना बनाना और भाषाई आधार पर गठन उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक कार्य असहयोग आंदोलन के अंतर्गत सम्मिलित था? पहला, चरखा और खादी को लोकप्रिय बनाना, न्यायालयों के स्थान पर पंचायती फैसलों की प्रमुखता, राष्ट्रीय विद्यालयों तथा कॉलेजों की स्थापना उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी द्वारा शुरू किया गया असहयोग आंदोलन के पीछे प्रमुख कारण क्या थे? तो यहाँ पर जो कारण थे वो सभी के सभी यही थे, तो उपयोग सभी हो जाएँगे। कारण देख लेते हैं, असहयोग आंदोलन के पीछे क्या कारण थे? जलियांवाला बाग हत्याकांड और इसी घटना के बाद जो है महात्मा गांधी जी का अंग्रेजों के ऊपर जो विश्वास था वो पूरा खत्म हो जाता है। हंटर कमेटी की रिपोर्ट और भारतीय राजस्व की मांग, तो उपयोग सभी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम पर विचार करने के लिए कांग्रेस महासमिति के अधिवेशन का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो कौन सी जगह थी? तो कलकत्ता। कलकत्ता में कांग्रेस महासमिति के अधिवेशन का आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के समय नेशनल कॉलेज कलकत्ता के प्रधानाचार्य किसे बनाया गया था? सुभाष चंद्र बोस जी को। अगला है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के शुरू करने से पहले ही गांधी जी ने सर कैसर की उपाधि को लौटा दिया था? तो असहयोग आंदोलन था ये, असहयोग आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान शुरू किए गए बहिष्कार आंदोलन में सर्वप्रथम सफल बहिष्कार किस वस्तु का रहा है? तो वैसे तो सभी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया था, लेकिन सफल जो है वो कपड़ा का रहा था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुस्लिम नेता ने असहयोग आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय आंदोलन में अपना यथेष्ट योगदान दिया था? अब अबुल कलाम आजाद, शौकत अली, डॉक्टर अंसारी, उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन के खर्च की पूर्ति के लिए 1921 में किस फंड की स्थापना की गई थी? तो यहाँ पर जो फंड की स्थापना की गई थी वो है तिलक स्वराज फंड। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय नेता को असहयोग आंदोलन में सर्वप्रथम गिरफ्तार किया गया था? तो सर्वप्रथम जो है राष्ट्रीय नेता को असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया था, तो उनका नाम हो जाएगा यहाँ पर मोहम्मद अली को। मोहम्मद अली को असहयोग आंदोलन के समय सबसे पहले जो है वो गिरफ्तार किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को तीव्र करने तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने की योजना बनाई थी?
तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा, तो यहाँ पर सही आंसर है अहमदाबाद अधिवेशन। अहमदाबाद अधिवेशन में ही जो अधिवेशन में क्या किया गया, असहयोग आंदोलन को बहुत मतलब ज़्यादा तेज करने और तीव्र करने और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करने की बात कही गई थी अहमदाबाद अधिवेशन में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की किस बैठक में असहयोग आंदोलन समाप्त करने का निर्णय लिया गया था? तो ऑप्शन बारदोली हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन की समाप्ति पर कहा था कि यदि कन्याकुमारी में के एक गांव में अहिंसा का पालन नहीं किया गया तो उसकी सजा हिमालय के एक गांव को क्यों मिलनी चाहिए? तो ये सही आंसर हो जाएगा मोतीलाल नेहरू ने ऐसा कहा था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में ए, किस अधिवेशन के पश्चात जीवन भर लंगोट पहनकर निश्चित किया था रहने का? तो आंसर हो जा हो जाएगा विजयवाड़ा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के समय मुसलमानों ने कट्टर आर्य समाजी स्वामी श्रद्धानंद को जामा मस्जिद के भाषण देने के लिए आमंत्रित किया था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने अपने किस पुस्तक में असहयोग आंदोलन की समाप्ति के संदर्भ में अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी? तो यहाँ पर यंग इंडिया हो जाएगा, यंग इंडिया। अगला क्वेश्चन है, चित्तरंजन दास ने किन उद्देश्यों की पूर्ति हेतु स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? चित्तरंजन दास ने किन उद्देश्यों की पूर्ति हेतु स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? पहला है पूर्ण प्रांतीय स्वायत्तता, बिल्कुल सही। श्री शीघ्र डोमिनियन स्टेट की प्राप्ति, सरकारी कार्यों में बाधा उत्पन्न करना, और तो इस हिसाब से सभी ऑप्शन हो जाएंगे उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, 1923 के चुनाव में स्वराज दल को किस प्रांत में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था? तो मध्य प्रांत यहाँ पर सही ऑप्शन है, मध्य प्रांत में स्वराज दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कमेटी की स्थापना सरकारी नौकरियों में जातीय श्रेष्ठता को बनाए रखने के लिए की गई थी? तो ली कमीशन है ये, ली कमीशन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का सदस्य था? सदस्य था। तो यहाँ पर सही ऑप्शन है रामप्रसाद बिस्मिल, सचिंद्र नाथ सान्याल, योगेश चंद्र चटर्जी, सभी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना का मुख्य उद्देश्य। नंबर वन, आंदोलन के समय शस्त्र और धन एकत्र करने के लिए राजनीतिक डकैतियाँ और एवं अपहरण करना, संगठित क्रांति के फलस्वरूप ब्रिटिश सत्ता के स्थान पर संघीय गणतंत्र की स्थापना करना, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का अनेकों शाखाएं स्थापित करना। तो डी ऑप्शन यहाँ पर क्या है, बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी नेता को काकोरी के तहत जो है फांसी दी गई थी? अशफाक उल्ला खां, राम प्रसाद बिस्मिल और रोशन लाल। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन का उद्देश्य भारत में समाजवादी गणतंत्र की स्थापना करना था? तो यहाँ पर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाहौर के तत्कालीन सहायक पुलिस कप्तान सांडर्स की हत्या किसने की थी? तो सांडर्स की हत्या जो है भगत सिंह ने की थी। भगत सिंह यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश के क्रांतिकारियों से सीख लेकर बटुकेश्वर दत्त तथा भगत सिंह ने केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली में बहरों को अपनी बात कहने के लिए खाली बेंचों पर बम फेंका था? तो ये फ्रांस फ्रांस से उन्होंने सीखा था। अगला है, निम्नलिखित में से किस केस के तहत भगत सिंह तथा बटुकेश्वर दत्त पर मुकदमा चलाया गया? तो एक तो लाहौर षड्यंत्र था और दूसरा कौन सा, सांडर्स हत्या। तो ए और बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो सूचियां दी गई हैं, उनका मिलान करना है। तो संध्या, संध्या का जो मिलान है वो है मुखदा चरण, भारत माता का, भारत माता का हो जाएगा अजीत सिंह, बंदी जीवन, बंदी जीवन का हो जाएगा सचिंद्र सान्याल और मदर हो जाएगा हरदयाल। तो इस हिसाब से जो सही कूट है वो है बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी की मृत्यु जेल में भूख हड़ताल के समय हो गई थी? तो जतिन दास जी की हो गई थी, जतिन दास सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की थी? तो सूर्य सेन है, सूर्य सेन। अगला क्वेश्चन है, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के सदस्यों द्वारा स्थापित अस्थायी क्रांतिकारी सरकार का राष्ट्रपति कौन था? सूर्य सेन ही थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रांतिकारी नेता को चटगांव शस्त्रागार के केस में फांसी की सजा दी गई थी? तो वही इस पर मूवी भी है, खेले हम जी जान से, तो सूर्य सेन को दी गई थी फांसी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन इंडियन रिपब्लिकन आर्मी का सदस्य था? तो सभी थे फकीर अहमद मियाँ, सत्तार मियाँ अहमद, तूती मियाँ और उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, समाचार है, दूसरी तरफ संपादक है। तो जमींदार, जमींदार के हो जाएंगे सिजाउद्दीन, इंडियन सोशियोलॉजिस्ट इसका हो जाएगा श्यामजी कृष्ण वर्मा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम ये वी डी सावरकर जी हो जाएंगे। वन मैनुअल हो जाएगा बी एन बापट।
तो इस हिसाब से जो कोड बनता है वो बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनाए थे? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन नमक वाला ही है, समस्त विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, कर अदायगी को रोकना और जो है नमक कानून का उल्लंघन करना। स्वयं गांधी जी ने एक मुट्ठी नमक बनाकर जो है ए, कानून का उल्लंघन किया था। तो उपयोग सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन को भारत के किस क्षेत्र में जियालरंग आंदोलन के नाम से पुकारा गया? तो मणिपुर हो जाएगा। मणिपुर यहाँ पर जो है सही आंसर है। तो ऑप्शन जो मणिपुर है, यहाँ पर जो है जिया, जियाल रंग जियाल रंग आंदोलन के नाम से पुकारा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के शुरू करने से पूर्व महात्मा गांधी ने तत्कालीन वायसराय से 11 सूत्री मांग रखी थी? तो 11 सूत्री मांग जो है किस आंदोलन में रखी थी? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं नमक आंदोलन का केंद्र और नेतृत्वकर्ता। तो एक तो गांधी जी द्वारा ने चलाया गया था, बाकी और जगहों पर देखते हैं। तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु सी राजगोपालाचारी जी हो जाएंगे। मालाबार केलप्पन, मालाबार में केलप्पन हो जाएंगे। उड़ीसा में, उड़ीसा में गोपाल, गोपाल बंधु चौधरी, गोपाल बंधु चौधरी उड़ीसा में। पश्चिमोत्तर भारत में खान अब्दुल गफ्फार। तो जो सही कोड बनेगा वो है सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि खान अब्दुल गफ्फार सीमांत गांधी, ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान भारत के किस क्षेत्र में मुख्य रूप से कर न अदायगी का आंदोलन चलाया गया था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बिहार में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान मजेरी सेना तथा बानर सेना का गठन किया गया था? तो सविनय अवज्ञा हो जाएगा, सविनय अवज्ञा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से किसने महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह की थी? तो जयकर हो जाएगा, जयकर तेज बहादुर सप्रू। तो ए और बी जो है सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन गांधी जी तथा वायसराय इरविन के मध्य दिल्ली में 1931 में हुए समझौते की शर्तों में शामिल था? पहला, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी द्वारा भाग लेने की रजामंदी, कांग्रेस द्वारा उनके कार्यकर्ताओं की जब्त संपत्ति वापस करना, हिंसात्मक कार्यों में लगे लोगों के अतिरिक्त सभी राजनीतिक कैदियों को रिहा करना। तो ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में महात्मा गांधी जी ने कहा था गांधी जी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद नहीं?
तो ये कहा था उन्होंने कहाँ पर? कराची अधिवेशन में। कराची अधिवेशन में कहा था गांधी जी मर सकते हैं पर गांधीवाद नहीं, कराची अधिवेशन। अगला क्वेश्चन, लंदन में हुए गोलमेज सम्मेलन में निम्न में से किसने भाग नहीं लिया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रेमजे मैकडोनाल्ड द्वारा 16 अगस्त 1932 को सांप्रदायिक निर्णय प्रस्तुत किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान प्रावधान इस निर्णय में सम्मिलित था? तो यहाँ पर जो सम्मिलित है वो सभी हैं, बाकी देख लेते हैं। आ, सबसे पहले है मुसलमानों, सिखों और ईसाई ईसा भारतीय ईसाइयों के लिए हिंदुओं से अलग निर्वाचन की व्यवस्था की गई। हरिजनों को हिंदुओं से अलग निर्वाचन तथा प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई। प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाओं की सदस्य संख्या का दो गुना करने की योजना, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी तथा बी आर अंबेडकर के मध्य पूना में पृथक प्रतिनिधित्व संबंधी मांग के संदर्भ में किसने समझौता कराया था? तो यहाँ पर मदन मोहन मालवीय एकदम सही आंसर हो जाएगा। मदन मोहन मालवीय ने ही महात्मा गांधी तथा बी आर अंबेडकर के मध्य जो है वो समझौता करवाया था। अगला है, कांग्रेस की दिशा को वामपंथ की ओर मोड़ने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना की थी। जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव और मुनि मसानी। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी लोगों ने किया था। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस कार्य समिति ने अपनी किस बैठक में भारत छोड़ो प्रस्ताव पास किया था? तो ये यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो है वर्धा। वर्धा में जो है भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पास किया था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के ऐतिहासिक भारत छोड़ो आंदोलन को कांग्रेस कार्य समिति के किस बैठक में कुछ संशोधनों के पश्चात स्वीकार कर लिया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बम्बई। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस कार्य समिति के किस बैठक में अपने संबोधन के दौरान करो या मरो का नारा दिया था? तो करो या मरो का नारा जो दिया था वो दिया था यहाँ पर बम्बई में। आगे है, निम्न में से किस ऑपरेशन के तहत 1942 के आंदोलन शुरू होने के वक्त ही सभी महत्वपूर्ण कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार गिरफ्तार कर लिया गया था? ऑपरेशन जीरो आवर था जिसके तहत सभी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अस्थायी सरकार का गठन किया गया था? बलिया, सतारा, मिदनापुर, सभी जगह।
अगला 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पहली समांतर सरकार किस स्थान पर बनाई गई थी? तो बलिया में बनाई गई थी। बलिया बलिया में बनाई गई थी समानांतर सरकार। अगला क्वेश्चन है 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किस नेता ने भूमिगत होकर इस आंदोलन का नेतृत्व किया था? राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, अरुणा आसफ अली, तो सभी ने किया था। अगला क्वेश्चन है 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के समय उषा मेहता ने निम्न में से किस स्थान से कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया था? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो हो जाएगा बम्बई। आगे है भारत छोड़ो आंदोलन को निम्न में से किस निम्न में से भारत की किस राजनीतिक पार्टी ने आलोचना की थी? मुस्लिम लीग ने की थी और साम्यवादी दल ने। तो सी ऑप्शन सही है। अब अगले वीडियो में हम सुभाष चंद्र बोस तथा भारतीय राष्ट्रीय सेना 1945 ईस्वी के पश्चात भारत की स्थिति से संबंधित क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।